हिस्टोरिकली क्राउड के एतबार से Rawalpindi का शुमार पाकिस्तान के सबसे बेहतरीन क्रिकेटिंग वेन्यूज़ में होता है। आप यहाँ पाकिस्तान कप करवा लें या नेशनल टी ट्वेंटी करवा लें, हर टूर्नामेंट में, हर मैच में आपको Rawalpindi का स्टेडियम जैम पैक्ड दिखाई देगा। पीएसएल 2020 से लेकर 2024 तक शायद ही कोई ऐसा मैच हो जिसमें Rawalpindi का स्टेडियम सोल्ड आउट ना गया हो। लेकिन यकायक क्या ऐसा हो गया कि Rawalpindi में लोगों ने मैच देखने के लिए आना ही बंद कर दिया। यानी पाकिस्तान और बांग्लादेश की टेस्ट सीरीज़ में दोनों टेस्ट मैचेस में एक दिन भी ऐसा नहीं लगा कि बड़ी तादाद में लोग आकर पाकिस्तानी टीम को सपोर्ट कर रहे हैं, अपने होम ग्राउंड में क्रिकेट को सपोर्ट कर रहे हैं। आप इस चीज़ के लिए किसको ब्लेम करेंगे? क्या आप Pakistan cricket बोर्ड को ब्लेम करेंगे कि उन्होंने कोई शेड और शेल्टर नहीं दिया ग्राउंड में? यानी कोई लगभग 38 39 डिग्रीज पे अगर कोई मैच देखने आता है तो उसे खुले आसमान पर सूरज के नीचे बैठकर मैच देखना पड़ेगा। या फिर आप ब्लेम करेंगे Pakistan cricket टीम की मीडियोकर बल्कि बिलो एवरेज परफॉर्मेंस को, जिसकी वजह से एक आम पाकिस्तानी का दिल ही बुरा हो गया है अपनी टीम को क्रिकेट स्टेडियम देखने के लिए। देखें, एक बात आप समझ लें कि क्रिकेट में या किसी भी फ़ैन स्पोर्ट्स में सबसे बड़ा स्टेक होल्डर उस गेम का फ़ैन होता है। यानी जब तक वो फ़ैन सपोर्ट कर रहा है गेम को, जब तक वो फ़ैन प्लेयर्स को सपोर्ट कर रहा है, तब तक वो स्पोर्ट भी थ्राइव करेगी, वो प्लेयर्स भी थ्राइव करेंगे। लेकिन आपको उस दिन से डरना होता है जब आपको फैंस डिसऑन करना शुरू कर देंगे। और मुझे ऐसा लग रहा है कि Pakistan cricket उस दहाने पर पहुंच गई है कि फैंस ने अपनी टीम को डिसऑन कर दिया है। मैं लगभग 2019 से Rawalpindi Stadium में मैचेस देखने जा रहा हूं और शायद जब से Rawalpindi में 12, 13 या 2014 से फैसल बैंक टी ट्वेंटी शुरू हुआ, तमाम तर मैचेस Rawalpindi Stadium में देखे हैं। लेकिन ये जो 2024 में पाकिस्तान बांग्लादेश की सीरीज़ रही है, जितना बुरा क्राउड इस सीरीज़ में आया है, जितना डिसअपॉइंटिंग नंबर्स लोगों के इस सीरीज़ में आए हैं आज से पहले, चाहे कोई डोमेस्टिक टूर्नामेंट हो, चाहे कोई पाकिस्तान की इंटरनेशनल सीरीज़ हो, इतना बिलो एवरेज क्राउड कभी भी नहीं आया। अब आप पहली एक चीज़ तो समझ लें कि सबसे पहले लोगों के ना आने की वजह एक तो मौसम हो सकता है कि Rawalpindi में अभी सितंबर स्टार्ट हो चुका है, लेकिन उसके बावजूद टेम्परेचर 34, 35, 38 तक भी गया है ड्यूरिंग द टेस्ट सीरीज़। एक तो ये वजह हो सकती है। दूसरी ये है कि आपको स्टेडियम तक आने के लिए एक बहुत लंबी हैसल से गुजरना पड़ता है। कोई पाँच सात चेक पोस्ट हैं, चेक पॉइंट्स है चेकिंग के, वहाँ से गुजर के फिर बहुत ज़्यादा चल के आपको स्टेडियम तक आना पड़ता है।
एक ये वजह भी है कि लोग इतना ज़्यादा हैसल बर्दाश्त नहीं करते। लेकिन तीसरी इंपॉर्टेंट वजह ये है कि जब आप मैच देखने आ जाते हैं तब आपके लिए कोई शेल्टर शेल्टर का बंदोबस्त नहीं है, आप खुले आसमान के नीचे गर्मी में बैठ के मैच देख रहे हैं। ये तमाम तर वजूहात ऐसी हैं जिनको आप चेंज कर सकते हैं, जिन पर आप बेहतरी ला सकते हैं। और ऑब्वियसली चैंपियंस ट्रॉफी से पहले पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ग्राउंड्स को भी अपग्रेड कर रहा है और लोगों के लिए फ़ैन एक्सपीरियंस भी बेहतर होगा। लेकिन एक वजह ऐसी है जिसको मैं या आप चेंज नहीं कर सकते, और वो वजह है Pakistan cricket टीम की परफॉर्मेंस। भाई कौन मैच देखने आएगा जब बाबर आजम, जो उनका फेवरेट प्लेयर, 16 इनिंग्स में एक पचास भी नहीं कर पाया? कौन मैच देखने आएगा जब शान मसूद आपकी टीम को पांच टेस्ट मैचेस में लीड करते हैं और ड्रॉ तो दूर की बात, आप एक टेस्ट मैच भी जीतते नहीं हैं, मतलब जीत तो दूर की बात, आप ड्रॉ भी नहीं कर पा रहे, तो कौन अपनी टीम की ऐसी परफॉर्मेंस देखने आएगा जहां बांग्लादेश की टीम, जो कि एक बड़े बैक बर्नर और एक बुरे टाइम से गुजर के आ रही है, वो आपको आपके घर में आके हरा रही है। आपके प्लेयर्स विकेट पे ठहर के बैटिंग नहीं कर रहे, आपके बॉलर्स जो हैं वो थके थके दिखाई दे रहे हैं, उनका पेस नहीं है, उनकी लाइन और लेंथ और एक्यूरेसी नहीं है। तो ऐसी सिचुएशन में अपना वक्त निकाल के अपनी टीम को सपोर्ट करने कौन आएगा? मेरा बहुत सिंपल सा इस चीज़ पे असूल है कि जब तक आप ठीक खेलेंगे लोग आपको ऑन भी करेंगे, सपोर्ट भी करेंगे और बैक भी करेंगे। लेकिन जब आपकी परफॉर्मेंस ख़राब होगी तो आप इससे भी बुरा टाइम एक्सपेक्ट करें फैंस की तरफ से। लोग आपको देखना छोड़ देंगे, लोग आपसे रिलेटेड लिखना छोड़ देंगे, आप पर बात करना छोड़ देंगे। परफॉर्मेंस है तो सब कुछ है, पाकिस्तान जीत रहा है तो सब कुछ जीत रहा है, सब सब अच्छा है। लेकिन जब आपकी परफॉर्मेंस बुरी होगी तो ये जो आप स्क्रीन पे विजुअल्स देख रहे हैं ना कि खाली स्टेडियम, वीरान पड़े हुए स्टेडियम्स हैं, इवन ऑन वीकेंड्स, आपको इससे भी बुरे हालात नज़र आएंगे। आप दुनिया में जहां पर भी खेलने आएंगे कोई आपको देखने नहीं आएगा। तो जनाब ये लम्हा फ़िक्रिया है Pakistan cricket टीम के लिए कि लोगों ने, उनके अपने फैंस ने उन्हें डिसओन करना शुरू कर दिया है।